स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों etf यानी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के अंदर अगर आप आज के रेट में निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है, क्योंकि ऐसा इसलिए यहाँ पर आपको जो रिटर्न है वो काफ़ी अट्रैक्टिव मिला है। और यहाँ पर अगर आप शॉर्ट टाइम के लिए या फिर लॉन्ग टाइम के लिए या फिर अगर आप मिड टर्म के लिए भी निवेश करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने लिए एक अच्छा फंड बना सकते हैं। और दोस्तों etf यानी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड के अंदर आपको फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। यहाँ पर आपके पैसे पर कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं होता है और दूसरा आप जब चाहें यहाँ से अपने पैसे को निकाल सकते हैं, जबकि Mutual Funds के अंदर आपका पैसा मैनेजमेंट के तहत डिसाइड किया जाता है कि किन स्टॉकों में निवेश करना है, जबकि ETF फंड का पैसा पहले से आपको पता होता है कि किन स्टॉकों में कहां पर निवेश किया गया है। यहाँ पर दोस्तों etf का खर्चा भी काफ़ी कम होता है और यहाँ पर रिटर्न काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है। और आज हम आपके लिए एक्सिस का एक ऐसा ही ETF फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर आप एक लाख रुपए का निवेश करके यहाँ से 1,43,00,000 रुपए का फंड बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप डायरेक्ट स्टॉक मार्केट के अंदर या फिर Mutual Funds स्कीमों के अंदर निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपके पैसे पर रिस्क ज़्यादा होता है, जबकि ETF फंड के अंदर आपके पैसे पर रिस्क कम होता है, क्योंकि यहाँ पर आपका पैसा पर्टिकुलर एक सेक्टर के अंदर निवेश किया जाता है, जिससे क्या होता है कि यहाँ पर आपकी जो रिटर्न है उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिलती है और रिस्क यहाँ पर कैलकुलेट हो जाता है। यहाँ पर आपको बेनिफिट भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। एक तो सबसे अच्छी बात यहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी अच्छी होती है, आप जब चाहें अपने पैसे को निकाल सकते हैं और दूसरा रिटर्न के लिहाज से भी ये ETF फंड काफ़ी अच्छे माने जाते हैं। तो दोस्तों आज हम एक्सिस के इस ETF फंड के बारे में पूरी जानकारी हासिल करेंगे और कैलकुलेशन के साथ समझेंगे कि कैसे यहाँ पर आप एक लाख रुपए से करीब डेढ़ करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं। उससे पहले हमारी इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। दोस्तों जो फंड हम लेकर आए हैं ETF फंड, अगर हम उसके प्राइस की बात करें तो यहाँ पर इसका भी करंट प्राइस है 404 रुपीज़, यानी अगर आप आज के रेट में पैसे निवेश करते हैं तो इसी प्राइस के हिसाब से आपको यूनिट लॉट की जाएंगी। जबकि दोस्तों अगर हम फंड के रिटर्न की बात करें तो फंड का रिटर्न काफ़ी बढ़िया है 14% का। जबकि अगर हम बात करें यहाँ पर फंड के पाँच साल के रिटर्न की तब भी 14.93% है। और दोस्तों एक वीक की बात करें तो यहाँ पर माइनस में रिटर्न है, ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले एक हफ्ते से स्टॉक मार्केट के अंदर थोड़ा करेक्शन है, उसका इम्पैक्ट यहाँ पर दिखाई देता है। और फंड का नाम है एक्सिस निफ्टी बैंक etf, यानी यहाँ पर जो भी पैसा है वो निफ्टी बैंक के अंदर जो स्टॉक हैं उनके अंदर ही सारा पैसा निवेश किया गया है अलग-अलग परसेंटेज के हिसाब से। हम ये भी चेक करेंगे कि किस स्टॉक के अंदर कितना पैसा यहाँ पर निवेश किया गया है। अगर हम दोस्तों बात करें निवेश की तो जैसे आप Mutual Funds के अंदर और बैंक एफडी में लमसम पैसे निवेश करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आप यहाँ पर etf में भी निवेश कर सकते हैं। और दूसरा यहाँ पर अगर आप चाहें डेली बेसिस पर अपना चेक करना तो दोस्तों ऐसा भी आपके पास संभव है। दूसरा यहाँ पर आप चाहें तो हर महीने या फिर हर दिन एक एक यूनिट भी बाय कर सकते हैं या फिर लॉन्ग टाइम के लिए एक साथ भी फंड निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम इस ETF के फंडामेंटल की बात करें तो इसका AUM asset under management 108 crore रुपए है। इतने पैसे लोगों ने इस फंड के अंदर निवेश किए हुए हैं। PE ratio price to earning की बात करें तो 16.33 है।
नंबर ऑफ स्टॉक की बात करें तो बैंक निफ्टी के अंदर 12 स्टॉक हैं, उनके अंदर ही आपका पैसा निवेश किया गया है। और हम पीबी रेशियो की बात करें तो 2.17 है और एक्सपेंस रेशियो ETF fund के अंदर बहुत कम होता है, इसका भी काफ़ी कम है 0.15 का। दोस्तों अगर हम होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा एचडीएफसी बैंक के अंदर निवेश किया गया है 28.66%। इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक के अंदर 23.55%, कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर 10.18%, एक्सिस बैंक के अंदर 10.01%, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर 9.85%। यानी यहाँ पर आपका जो पैसा है वो अलग-अलग स्टॉकों में बैंक निफ्टी के स्टॉक है वहीं पर निवेश किया गया है और यहाँ पर इन स्टॉकों ने प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा दिया है अगर हम लॉन्ग टाइम की बात करें तो। दोस्तों यहाँ पर अगर हम इस फंड के रिटर्न की बात करें तो एक साल का रिटर्न है 7.7%। अगर हम दोस्तों Annual Return की बात करें तो इस etf ने Annual Return दिया है 18.3% का। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पर इस etf की थोड़ी बेसिक जानकारी की तो इस etf को मैनेज करें अभिषेक नाइक 2020 से और etf कोड है AXIS BNKETF। इसे आप सर्च कर सकते हैं और इसके अंदर आप डायरेक्ट निवेश कर सकते हैं। दोस्तों इस ETF fund के अंदर आप लमसम अगर एक लाख रुपए का निवेश करते हैं और यहाँ पर रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम में 18% का। दोस्तों अगर आप यहाँ पर इस etf के अंदर इस पैसे को पाँच साल के लिए निवेश करते हैं तो इस एक लाख रुपए पर आपको एक लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ छिहत्तर रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और यहाँ पर आपके पाँच साल में एक लाख रुपये बढ़कर दो लाख अट्ठाईस हज़ार सात सौ छिहत्तर रुपये हो जाएंगे। जबकि दोस्तों अगर हम दस साल की बात करें तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा चार लाख तेईस हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये का और यहाँ पर दस साल में आपके एक लाख रुपए बढ़कर पाँच लाख तेईस हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये हो जाएंगे। दोस्तों पंद्रह साल के टाइम पीरियड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा दस लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये का और आपके एक लाख रुपये बढ़कर पंद्रह साल में ग्यारह लाख सत्तानवे हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये हो जाएंगे। दोस्तों अगर हम बीस साल की बात करें तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा छब्बीस लाख उनतालीस हज़ार तीन सौ तीन रुपये का और आपके एक लाख रुपये बढ़कर सत्ताईस लाख उनतालीस हज़ार तीन सौ तीन रुपये हो जाएंगे। दोस्तों पच्चीस साल के टाइम पीरियड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा इकसठ लाख छियासठ हज़ार आठ सौ तिरसठ रुपये का और आपके एक लाख रुपये बढ़कर पच्चीस साल में बासठ लाख छियासठ हज़ार आठ सौ तिरसठ रुपये हो जाएंगे। जबकि दोस्तों तीस साल के टाइम पीरियड की बात की जाए तो यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाएगा एक करोड़ बयालीस लाख सैंतीस हज़ार चौंसठ रुपये का, यानी आपके एक लाख रुपए तीस साल में बढ़कर हो जाएंगे एक करोड़ तैंतालीस लाख सैंतीस हज़ार चौंसठ रुपये। तो दोस्तों यहाँ पर इस फंड के अंदर अगर आप एक लाख रुपए का भी निवेश करते हैं तो अपने लिए करीब एक करोड़ तैंतालीस लाख रुपए तक का फंड बना सकते हैं। और यहाँ पर आप डेली बेसिस पर अगर आप चाहें बीच में कम पैसे निकालना तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, या फिर एक साथ पूरी यूनिट बेचना चाहते हैं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।